आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा, G S T R three B, G S T R one, G S T R nine, क्या ये सब Revise हो सकती है? ये वाला क्वेश्चन Supreme court ने पूछा है किससे? जीएसटीएन से, कि भाई आप जी Revise रिटर्न का ऑप्शन क्यों नहीं दे रहे? हर लॉ में Revise रिटर्न का ऑप्शन होता है। GST एक ऐसा लॉ बन गया जिसमें Revise रिटर्न होगी नहीं, अगर आपकी कोई गलती है तो वो गलती हो गई। तो यहाँ पर क्या हुआ कि एक रिट पिटीशन डाली गई Supreme court में और वहाँ पर पूछा गया कि भाई आप ये बताओ GST के अंदर 3500 से ज़्यादा अमेंडमेंट्स आ चुकी है, सर्कुलर आ चुके हैं, नोटिफिकेशन आ चुके हैं, ठीक है ना। और जब भी कोई व्यक्ति रिटर्न फाइल करता है, रिटर्न फाइल तो कौन करता है? ह्यूमंस करते हैं, तो ह्यूमन एरर्स आ जाती हैं। तो यहाँ पर जो ह्यूमन एरर आ जाती हैं तो उसे रेक्टिफिकेशन का ऑप्शन क्यों नहीं दिया जा रहा? तो इस पर Supreme court ने संज्ञान लिया और जीएसटीएन से, गवर्नमेंट से क्वेश्चन पूछा कि भाई आप ये बताओ आप क्यों नहीं दे रहे हो GST रिटर्न्स में Revise का ऑप्शन। और साथ में जब ये रिट पिटीशन डाली गई, इसमें जो हमारा संविधान है उसके आर्टिकल 19 टू 22 का भी हवाला दिया गया कि भाई यहाँ पर जो है हमारा संविधान क्या कहता है, हर व्यक्ति को अधिकार है। किस चीज़ का अधिकार है? बिजनेस करने का अधिकार है। और ये जो GST डिपार्टमेंट है और ये जो GST एक्ट और रूल्स हैं, इन्होंने असेसी के गर्दन में एक जाल बना दिया, एक फंदा डाल दिया है। क्या आप इस बात से एग्री हैं या नहीं? मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताएं कि क्या ये आर्टिकल 19 टू 22 का वॉयलेशन हो रहा है या नहीं हो रहा। क्योंकि यहाँ पर आज की डेट में हर व्यक्ति परेशान है, चाहे वो असेसी है चाहे प्रोफेशनल है। तो यहाँ पर Supreme court ने इस चीज़ का संज्ञान लिया कि भाई आप डीलर्स को, आप डीलर्स को प्रोवाइड नहीं कर रहे हो करेक्ट their mistake. जब वो डिस्कवर कर लेते हैं उस मिस्टेक्स को तो आप वहां पर Revise रिटर्न का ऑप्शन नहीं दे रहे। तो अब यहां पर जीएसटीएन क्या बोलेगा? जीएसटीएन क्या बोलेगा? जीएसटीएन तो कह देगा कि भाई सेक्शन 39(9 है, सेक्शन 37(3 है, जिसमें हमने बोला कि कोई गलती हो जाए तो अगली रिटर्न में ठीक कर लो, ठीक है ना। तो क्या वो Revise रिटर्न जो है लानी जरूरी है? आप अपना मत बताइए मुझे कमेंट बॉक्स में। या जो अभी सिस्टम चल रहा है कि भाई आपकी कोई गलती हो जाती है तो आप नेक्स्ट रिटर्नों में उसे ठीक कर लेते हैं, वो ही ठीक रहेगा।
आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। अभी यहाँ पर ये देखना है कि अगर Revise रिटर्न आ जाती है तो उसे GST पोर्टल कैसे डील करेगा, क्योंकि यहाँ पर इन्होंने रिट पिटीशन में डाला है कि सेक्शन 39 के अंदर जो रिटर्नें हैं, ठीक है ना, उन्हें, ठीक है ना, उन्हें Revise करने का ऑप्शन दिया जाए। और यहाँ पर जो जीएसटीएन ने या गवर्नमेंट ने इन्हें Revise रिटर्न का ऑप्शन नहीं दिया, ये डेलिबरेटली है, ये इन्होंने ऐसा जानबूझकर किया है। इससे क्या है, इससे क्या है, असेसी परेशान हो रहा है और ये इलॉजिकल है। तो इसके ऊपर Supreme court ने संज्ञान लिया और Supreme court ने गवर्नमेंट से जवाब मांगा है, जीएसटीएन से जवाब मांगा है कि भाई आप कारण बताओ कि आप Revise रिटर्न क्यों नहीं दे रहे। तो अगर ये Revise रिटर्न का कंसेप्ट आ गया तो GST आसान हो जाएगा या GST और कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ। और अगर ऐसी सारी अपडेट्स आप जानना चाहते हैं तो हमारी मैगजीन जो है, हमारा जो नवंबर मंथ का एडिशन है वो आज या कल में रिलीज हो जाएगा। अगर किसी ने अभी तक हमारी मैगजीन का सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो आप हमारी टीम से बात करके, आप हमारी टीम से बात करके हम मैगजीन का सब्सक्रिप्शन ले ले। और अगर आपकी मैगजीन एक्सपायर हो गई है, अगर आपकी मैगजीन एक्सपायर हो गई है तो उसे रिन्यू करा ले, क्योंकि नवंबर मंथ का जो एडिशन है, जो नवंबर मंथ का एडिशन है उसके अंदर हमने काफ़ी डिटेल्स में जितनी भी सारी अमेंडमेंट्स आई थी अक्टूबर की, सारी की सारी को कवर कर दिया है। तो इस स्क्रीन पर आपको नंबर दिए जा रहे हैं, आप इन पर व्हाट्सअप करके सैंपल कॉपी भी ले सकते हैं और अगर आपको अच्छी लगती है सैंपल कॉपी तो आप मैगजीन का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। और इस तरह की अपडेट्स जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए, वहाँ पर आप फ्री कोर्स भी इंजॉय कर रहे हैं। और हाँ, इस संडे को मिल रहे हैं किस लिए, G S T R nine nine C की सारी समस्याओं का समाधान करने के लिए। तो अगर किसी ने अभी तक उस वेबिनार में रजिस्ट्रेशन नहीं कराया है तो उस वेबिनार में भी रजिस्ट्रेशन करा ले हमारी टीम से बात करके। ठीक है जी, तो मिलते हैं संडे को। Thank you, bye bye.